बहन भाइया ने मेरी राम राम। तो आज मैं लाई हूँ हरियाणवी पुस्तक। जी दोस्तों, खेडडा खोडिया अर लूर। ये देखिए मित्रों, ये हरियाणवी लघु कविता संग्रह है और इसकी रचयिता है सुनीता आनंद। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत करें और बेल आइकन अवश्य दबाएं ताकि आपको मेरे सभी नोटिफिकेशन तुरंत मिलें। तो दोस्तों, बात करते हैं नई पुस्तक के बारे में, हरियाणवी। जी, मैं भी हरियाणा की निवासी हूँ, हरियाणा में ही जन्म लिया, तो बहुत अच्छी लगती है मुझे हरियाणवी बोली। तो थोड़ा सा परिचय पुस्तक के बारे में। यह पुस्तक पेपर बैक में 2023 में प्रकाशित हुई है और आनंद कला मंच पब्लिकेशन भिवानी से प्रकाशित हुई है। मूल्य दो सौ पचास रुपये, पृष्ठ एक सौ अट्ठाईस। अब मैं परिचय देना चाहूँगी सुनीता जी के बारे में। कुरहावटा महेंद्रगढ़ में जन्मी भिवानी निवासी Sunita ji M A, M Phil, NET Hindi, PG diploma पत्रकारिता जनसंचार, BEd Prabhakar, art and craft, Hindi steno, TTC, ये सभी इनकी क्वालिफिकेशन है, इनकी शिक्षा है। ग्यारह पुस्तकें इनकी प्रकाशित हो चुकी हैं हिंदी और हरियाणवी में। कहानी, कविता, लघु कविता, निबंध, संस्मरण, आलोचना। और इनकी रचनाएं आकाशवाणी रोहतक हिसार से प्रसारित भी हुई हैं। इन्हें ढेर सारे सम्मान मिल चुके हैं और वर्तमान में ये सह संपादक हैं आनंद मार्ग पत्रिका की। तो ये था इनका परिचय और यह पुस्तक इन्होंने समर्पित की है लघु कविता के पुरोधा, हरियाणा साहित्य अकादमी पंचकुला से सम्मानित सिरसा के वरिष्ठ साहित्यकार आदरणीय प्रोफेसर रूपदेव गुण जी को। और अब देखते हैं रूपदेव गुण जी ने इस पुस्तक के बारे में क्या कहा। अभी हैरान हो रहे होंगे कि खेडडा, खोडिया और लूर ये तीन है क्या, बताते हैं मित्रों आपको। रूपदेव गुण जी ने क्या कहा। उन्होंने कहा कि सुनीता जी ने तीन प्रकार के रीति रिवाजों को हरियाणवी में बहुत ही सरल ढंग से व्यक्त किया है। ये तीनों नाटक केवल औरतों द्वारा खेले जाते हैं। इसमें कवित्री ने खत्म हो रही इन रीति रिवाजों को वापस लाने का आह्वान किया है, जिसके लिए ये बधाई की पात्र हैं। और सुनीता जी, उन्होंने आत्मकथ्य में कहा, क्या कहा? उन्होंने कहा है कि मेरी अपनी जानकारी के अनुसार तो मेरा यो लघु कविता संग्रह किसे महिला रचनाकार द्वारा लिखा होया पहला लघु कविता संग्रह से और थाम भी ईसा पाओगे। और हरियाणवी लघु कविता जो किसे ना किसे रूप में लुगाइयाँ की जबान पे आई पर लिखी नहीं गई, उनने लघु कविता के रूप में लिखण की परंपरा की शुरुआत और लुगाइयाँ के लुप्त होंदे लोक नाटक खेडा खोड़ियाँ और लूर ने बचावण की दिशा में भी मेरी या मामूली सी कोशिश आपने पसंद आवेगी। इससे विश्वास और भरोसे के साथ सुनीता। तो मित्रों, उन्हें विश्वास है कि ये जो लोक परंपराएं हैं ये किसी ना किसी तरह जिंदा रहेंगी अगर स्त्रियां आगे बढ़ें तो। और अब मैं थोड़ा सा समीक्षा करना चाहूँगी इस पुस्तक की। मुझे इसका देखिए मुख पृष्ठ बहुत अच्छा लगा। इसमें देखिए हरियाणवी के जो लोक संस्कृति है उस उसकी इसमें थोड़ी सी झलक दिखाई दे रही है, बड़ा अच्छा लगा। और इसमें 101 अर्थात एक के पाछे एक लघु कविताएं इसमें शामिल हैं। तीन भाग हैं, खेडा, खोड़ियार, लूर। इन्होंने हरियाणवी अंचल के तीन रीति रिवाजों का परिचय लघु कविताओं के माध्यम से दिया है। हरियाणवी बोली का प्रयोग किया है, रीति रिवाज, हंसी मजाक, तीज त्योहार बहुत कुछ नई पीढ़ी को सिखाते हैं और लेकिन नई पीढ़ी इनसे दूर होती जा रही है, ऐसा इन्होंने भी चिंता जताई है। इसमें संस्कृति से दूरी जड़ों से जुड़ाव नहीं होने देती मित्रों, ये मैंने महसूस किया है। इसलिए ज़रूरी है तीज त्योहार मनाए जाएं, हंसी ठट्टा होता रहे, नई पुरानी पीढ़ी एक दूसरे को इसी बहाने समझें। हर प्रदेश की अपनी एक सांस्कृतिक विरासत होती है जिसका संरक्षण और संवर्धन होना ही चाहिए। और मुझे लगता है कि एक कलाकार उस धरोहर को संभालता है अपनी कला के माध्यम से, उसे जीवित रखता है। ऐसे ही लेखकीय धर्म को निभाती हुई सुनीता जी, इन्होंने अपने प्रदेश की सांस्कृतिक धरोहर को पुनर्जीवित करने का प्रयास किया है और नई पीढ़ी को समझाने का भी प्रयास किया, जो प्रशंसनीय है। स्त्रियां ही तो हैं जो संस्कृति को संजो कर और सजा कर रखती हैं। विवाह पर ढोलक बजाती स्त्रियां, होली पर लोकगीत गाती स्त्रियां, लोक नृत्य करती महिलाएं बहुत आकर्षक लगती हैं। और ऐसे ही बड़े बूढ़े की मृत्यु का उत्सव मनाया जाता है। दोस्तों, मुझे लगता है कि जब एक इंसान अपनी उम्र पूरी कर लेता है तो उसकी मृत्यु को उत्सव के रूप में मनाना चाहिए। यही है इन्होंने जो इसमें नाटक की बात की, खेडा, उसी को खेडा कहते हैं। और जो विवाह पर जो नाटक होता है, लड़के की जो बहन है वो घर पे रह जाती है और लड़के की भाभी, भाभियों में से कोई एक भाभी आती है, वे वर वधू का पार्ट अदा करते, लोक नृत्य, लोक नाटक करते हैं। इस तरह से हंसी मजाक छेड़छाड़ चलती है और खुशी का माहौल हो जाता है, उत्सव का माहौल होता है और उसको बोलते हैं खोड़िया। और लूर, लूर बोलते हैं उसको होली को, होली के अवसर पर जो आपस में हंसी ठिठोली होती है उसे लूर बोलते हैं। तो मुझे बड़ा आनंद आया ये पुस्तक पढ़ के। बड़ी अच्छी अच्छी कविताएं हैं, उसके माध्यम से इन्होंने कोशिश की है बताने की कि इन तीनों में खेडा, खोड़िया और लूर में क्या होता है। और बस मैं यही बताना चाहूँगी, मैं यही कहना चाहूँगी आपको, यदि आप हरियाणवी बोली में और हरियाणा के लोक संस्कृति को जानना चाहते हैं तो इस पुस्तक को आप पढ़ सकते हैं मंगाकर। तो मित्रों, अब मैं कुछ कविताएं लाई हूँ आपके लिए जो इसमें समाहित हैं, आपको ज़रूर अच्छी लगेंगी। तो दोस्तों, मैं पहली कविता पढ़ती हूँ। हरियाणी हरियाणवी बोली में लिखा है इन्होंने, क्यों खेडा कर राख्या सै। थोड़ी सी नोक झोंक पे उसका न्यू कहना कि क्यों खेडिया कर राख्या सै, मने सोचण पे मजबूर कर गया कि यो खेडा हो सै। सोचा बिचारिया तो पाया कि खेडा शब्द से हरियाणवी बोली का और खेडा करना से एक मुहावरा, और इस मुहावरे का मतलब से किसे बूढ़े बुढ़िया की मौत पे भी ब्याह जैसी खुशी मनाना। तो आपको पता चल गया होगा। और इसी तरह एक कविता इन्होंने लिखी, हाय हाय बुढ़ा मर गया। ये भी एक ठिठोली है कि किसी की रिश्तेदारी में एक बुढ़ा मर गया, मोहल्ले की एक औरत ने लाग गया बेरा किसे तय, तो थोड़ी हाण पाछे सारिया ने पता चल गया, कहन लगी एक दूसरे ते ही कि बुढ़े का होवेगा काज और करना से हमने खेडा, हो लियो सारी तैयार, हाय हाय बुढ़ा मर गया, हाय हाय बुढ़ा मर गया। हंसी की बात है, सच बात है मित्रों, एक इंसान जो अपना पूरा जीवन अच्छे से हंसी खुशी से व्यतीत करता है, मुझे लगता है अपनी उम्र पूरी करके जब वो जाता है तो सबके लिए एक उत्सव का माहौल होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों मृत्यु नया जीवन है। अब हम बात करते हैं खोड़ियाँ की। इन्होंने शुरुआत में थोड़ी सी भूमिका भी बांधी है इसमें, खोड़ियाँ है क्या। खोड़ियाँ हरियाणवी संस्कृति में लुगाइयाँ का एक ईसा लोक नाट्य से है जो लड़के की शादी के टाइम पे घर परिवार की औरतों द्वारा उस वक्त खेल लिया जा सै जिस वक्त घर परिवार के लोग बारात में चले जा सैं और घर में केवल बूढ़ी बड़ेरी औरत और छोरी छापरियां से रह, रह जिया सै। इस टाइम पे मोहल्ले की और भी खोरड़ियाँ खोड़ियाँ करण का बुलावा दे के बुलाई जा सै और सब मिलके खोड़ियाँ करें कर, करें से। इसमें ब्याले छोरे की भाण वर बने से और रिश्ते में उसकी भाभी लगन वाली औरत वधु का रोल अदा करे से और वह सारी की सारी रस्म नाटक के रूप में ब्याले छोरे के घर के आंगन में खोड़ियाँ के रूप में करी जा से, जो कि उस टाइम पे छोरी आले के घर में बरातियाँ की मौजूदगी में हो रही हो से। इसका मतलब ये है कि हरियाणा में विवाह के समय लड़के का जब विवाह होता है तो घर की स्त्रियां घर में रह जाती, वे बारात के साथ नहीं जाती, तो पीछे से वे अपना मनोरंजन करती हैं। जो लड़के की बहन होती है वो लड़के का अपने यानी अपने भाई का रूप में दूल्हा बन जाती है और लड़के की जो भाभियाँ होती हैं उनमें से किसी एक को दुल्हन बना दिया जाता है। उसी तरह साज श्रृंगार करके हंसी मजाक किए जाते हैं। उस समय जो खेले जाने वाली जो छोटी छोटी बातें होती हैं, जो मजाक चलते हैं, एक तरह से नाटक करते हैं कि वर और वधू की शादी हो रही है, नकली फेरे कराए जाते हैं, नकली पंडित होता है, औरतें ही सारे काम करती हैं और उनको छुप छुप कर जो घर में रह जाते हैं बच्चे लड़के, वो छुप छुप कर उन्हें देखते हैं। तो ये होता है खोड़ियाँ। और अब मैं एक दो खोड़ियाँ की लघु कविता पढ़ूंगी कि तो बताओ छोरी क्यों कर सीखें खोड़ियाँ, ये इसका हेडिंग है, शीर्षक है। तो आगे लिखा है, आजकल की छोरियां ने खोड़ियाँ नहीं बेरा के, खोड़ियाँ के हो अके हो सै, खोड़ियाँ के बोकड़ा और बोकड़ी, क्योंकि एक तो छोरी खुद जान लागी से बराता में, बस बारात में नाच कूद के वे अपने मन की काड़ ले से, और बारात भी बस या गई और या आई, तो बताओ छोरी क्यों कर सीखे खोड़ियाँ। उन्होंने सही कहा कि आजकल की छोरियां खुद ही बारात में चली जाती है, अब ज़माना बदल गया तो खोड़ियाँ का मतलब नहीं जानती, ये कहा उन्होंने। और एक और लघु कविता है इसी खोड़ियाँ की, बूढ़ी सारी मस्ताई थी। इन्होंने लिखा है कि बूढ़ी सब बूढ़ी भी सब मस्त मस्ती में आ जाती हैं जब खोड़ियाँ करते हैं कि ब्याह में रूसा रूसी रूसा मेवली भी भाजी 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 आई सी आई थी, जिब खोड़ियाँ का था दिया बुलावा, ताई अपने चश्मा के शीशे साफ करती आई थी, दादी दड़का बनेगी पंडताइन, जाते लांबा टीका काट के आई थी, खोड़ियाँ का चढ़िया था चा, बूढ़ी सारी मस्ताई थी। तो अच्छा लग रहा है ये सब पढ़ के। और अब मैं बात करती हूँ लूर के बारे में। लूर हरियाणा की लुगाइयों का एक, एक ऐसा नाटक है जो पंजाब की लुगाइयाँ के गिद्दा ते कती मिलता जुलता है। हरियाणा में फागण महीने की बसंती रात्या में गली मोहल्ले की बहू छोरी और उनके साथ कुछ बुढ़ी बडेरी गांव के गोरबे एक जगह पे इकट्ठी होके होली के गीत गावे से और पंजाब के गिद्दा नाच जिसा नाच करें से। बस इसे नाच ने लूर घाल्या कवें से। ये था लूर घालना, एक नृत्य जो होली के समय में किया जाता है। तो एक पढ़ती हूँ, घूंघट तार बगाजिया से फागण के बारे में सब कहें खुल के या बात खास के, फागण में बड़े बुढ़िया रान लुगाइयाँ पे भी घनी कसूती मस्ती छाजिया से, ता फिर नई नवेली बहु सिवासण क्यों कर बचा इस मस्ती ते, वा भी तो लूर घालती घूंघट तार बगाजिया से, घूंघट तार बगाजिया से। और आखिरी पढ़ती हूँ शीर्षक लघु कविता खेडडा खोडिया अर लूर।
बदलते बखत की गैल लोग बदलेंगे अर बदल गया आपस का व्यवहार। रह्या ना पहलम जीसा भाईचारा अर रह्या ना पहलम जीसा प्यार। करना खेडडा भी हो गया टेढ़ा, बन गया इब मजाक खोडिया अर लूर तै दूर होगी लुगाई, जबकि होया करदे किसे बखत मेहर। लुगाइयां के नाटक खास खेडडा खोडिया अर लूर, खेडडा खोडिया अर लूर। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर कीजिए और वीडियोस को लाइक कीजिए। मेरी पुरानी वीडियोस देखी और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।